Hello friends, welcome to my YouTube channel ViaNet Health. मैं हूं आपके साथ भव्या। तो आज की इस हेल्थ वीडियो में मैं आपको मस्सों को हटाने के घरेलू उपचार बताऊंगी। Moles आपके फेस पर हो जाना, चाहे वो ब्लैक कलर के हो या फिर ब्राउन कलर के, काफ़ी ही भद्दे लगते हैं। तो आज मैं आपको ऐसे टिप्स बताऊंगी जिससे आप अपने मस्सों को आसानी से हटा सकते हैं। तो आइए देखते हैं हमारी इस वीडियो को। टिप नंबर वन, सेब का सिरका। सेब का सिरका आपके चेहरे के Moles को हटाने के लिए काफ़ी अच्छा घरेलू उपचार है। तो इसके लिए आपको एक कटोरी के अंदर गर्म पानी को लेना है। फिर इसके अंदर आप दो चम्मच सेब के सिरके को मिला लीजिए। फिर कॉटन की बॉल से आप इस मिश्रण को अपने फेस के मस्सों पर लगा लीजिए। आधे घंटे बाद अपने चेहरे को ठंडे पानी से वॉश कर लीजिए और आप देखेंगे कि आपके मस्से कुछ ही दिनों में झड़ जाएंगे। टिप नंबर टू, अंगूर के बीज। अंगूर के बीज आपके मस्सों को हटाने के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण होते हैं। तो आपको अंगूर के बीज को एक्सट्रैक्ट करके अपने मस्सों पर लगाना है। फिर दो घंटे तक इस बीज को अपने चेहरे पर लगा रहने दें। उसके बाद आप अपने चेहरे को ठंडे पानी से वॉश कर लीजिए और आप देखेंगे कुछ ही दिनों में आपके चेहरे के Moles गायब हो गए हैं। टिप नंबर थ्री, बेकिंग सोडा और अरंडी का तेल मस्सों को हटाने के लिए काफ़ी अच्छा घरेलू उपचार है। तो इसके लिए आपको एक चम्मच बेकिंग सोडा लेना है और उसके अंदर कुछ बूंदे अरंडी के तेल की मिलानी है। फिर इसको आप अपने चेहरे के Moles पर लगा लीजिए और थोड़ी देर बाद अपने चेहरे को गर्म पानी से वॉश कर लीजिए। टिप नंबर फोर, लहसुन का पेस्ट। आप लहसुन का पेस्ट भी अपने मस्सों पर लगा सकते हैं। तो आपको लहसुन के पेस्ट को पीसना है। फिर इसको आप एक कपड़े से ढककर रख दीजिए। फिर इस कपड़े को आप पूरी रात अपने चेहरे पर लगाकर सो जाइए और सुबह उठकर अपने चेहरे को ठंडे पानी से वॉश कर लीजिए और कुछ ही दिनों में आपको रिजल्ट दिखाई दे जाएगा। टिप नंबर फाइव, नमक और कटे हुए प्याज को आप आपस में मिलाएं और इसे एक कपड़े से ढककर अच्छे से रख दीजिए। फिर इस कपड़े को आपको तीन घंटे के लिए अपने चेहरे पर लगा कर रखना है। इससे आपके मस्से जल्दी ही हट जाते हैं। टिप नंबर सिक्स, केले का छिलका। केले का छिलका आपके मस्सों को हटाने के लिए सबसे अच्छा और सस्ता समाधान है। तो आपको केले के छिलकों को कुछ दिन अपने मस्सों पर रब करना है। फिर आप देखेंगे कि आपके मस्से कुछ ही दिनों में सूख जाएंगे और झड़ जाएंगे। टिप नंबर सेवन, शहद। शहद जिसमें एंटीबैक्टीरियल गुण होते हैं, यह आपके चेहरे के डार्क स्पॉट्स, मस्से और पिंपल्स को हटाने के लिए काफ़ी अच्छी होम रेमेडी है। तो आप शहद के मिश्रण को अपने फेस पर मस्सों वाली जगह पर लगा लीजिए और आधे घंटे बाद अपने चेहरे को ठंडे पानी से वॉश करके सुखा लीजिए। इससे आपके चेहरे के मस्से जल्दी ही गायब हो जाएंगे। तो आज की इस वीडियो में आपने जाना मोल Removal टिप्स। अगर आपको भी अपने चेहरे के मस्सों को हटाना है तो इन टिप्स को ज़रूर ट्राई कीजिए। तो आज की इस हेल्थ वीडियो में इतना ही। ऐसी ही और वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल ViaNet Health को सब्सक्राइब कीजिए। Till then stay healthy and stay fit. Thank you. आज की इस हेल्थ वीडियो में मैं आपको कुछ ऐसी जड़ी बूटियां बताऊंगी जिससे आप अपने दिमाग को और तेज़ कर सकते हैं। आज की इस हेल्थ वीडियो में मैं आपको एक ऐसी औषधि बताऊंगी जिससे आप अपनी आंखों की रोशनी को बढ़ा सकते हैं।